वैसे ना गोभी के पराठे बनाने का बहुत सारे स्टाइल होते हैं, बहुत तरह से हम गोभी के पराठे बना सकते हैं। कच्ची गोभी के बना सकते हैं, भून के गोभी के बना सकते हैं, मतलब थोड़ा फ्राई करके, और बहुत सारी चीज़ें मिक्स करके बना सकते हैं, या फिर बिना मिक्स किए भी सिंपल गोभी के पराठे बना सकते हैं, फिल करके बना सकते हैं, या फिर गूँथ के बना सकते हैं। तो बहुत सारे तरीके हैं गोभी के पराठे बनाने के। सो आज मैं जो गोभी के पराठे बनाने का जो तरीका बताने वाली हूँ, बहुत ही सिंपल तरीका है और उस तरीके से ना गोभी के पराठे जो है वो बहुत ज़्यादा tasty लगते हैं। तो बस जब भी ये पराठे बनाएं तो गर्मा गर्म पराठे बनाएं और उसी टाइम पे सर्व करते जाएं साथ साथ में, तो उसका स्वाद जो है ना वो बढ़ जाता है उन पराठों का। तो यहाँ पे देखिए मैंने इस तरह से ये गोभी को कद्दूकस कर दिया है और प्याज को बिल्कुल छोटा छोटा चॉप किया है, मतलब काटा है छोटा छोटा बिल्कुल, ताकि वो पराठों के बीच में जो अच्छे से ये प्याज जो है मिक्स हो जाए। अगर बड़े बड़े प्याज होंगे तो वो पराठे टूट जाते हैं और प्याज बाहर निकल जाते हैं। सो यहाँ पे बिल्कुल छोटा छोटा प्याज कट करेंगे। अब मैं जिस तरीके से बना रही हूँ, मैं आटे के बीच में गूँथ के बना रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने आटा ले लिया है, उसमें मैंने जो गोभी और प्याज को डाल दिया है, साथ में मैंने हरा धनिया डाला है, साथ में यहाँ पे हरी मिर्च काट के डाल दी है और इसके साथ साथ मैं यहाँ पे डाल दूँगी नमक और साथ में आमचूर पाउडर। ये सब चीज़ें हम जहाँ डाल देंगे तो इस तरह से जो ये गोभी के पराठे हैं ना बहुत ज़्यादा tasty बनते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा सा मैंने ना चिल्ली फ्लेक्स भी डाल दिए हैं। चिल्ली फ्लेक्स से जो पराठों के बीच में जब चिल्ली फ्लेक्स आते हैं ना वो देखने में भी अच्छे लगते हैं और तीखापन थोड़ा सा उनका और ज़्यादा अच्छा लगता है। तो यहाँ आमचूर पाउडर भी डाल दिया है मैंने। बस अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद यहाँ पे हम आटा लगा देंगे। तो आप इसमें थोड़ा सा ऑयल भी ऐड कर सकते हैं, बट बिना ऑयल के भी हम यहाँ बना बना सकते हैं, वो बहुत अच्छे बनते हैं। तो इसी तरह से ये सारा मिक्स करने के बाद हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के अच्छे से जो आटा है उसको लगा देंगे पराठे बनाने के लिए। तो पराठे का आटा हम अच्छे से गूँथ लेंगे और उसके बाद ना इसको हम रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे, लेकिन इसके ऊपर ना थोड़ा सा ऑयल लगा के ही फिर इसको हम डब्बे में डालेंगे। तो आपको मैं एक बार दिखाती हूँ कितने अच्छे से हमारा आटा लगा है। ये देखिए इतने अच्छे से ये पूरा हमारा जो पराठों का आटा है ये लग के रेडी हो चुका है। अभी इसको मैं डब्बे में डाल देती हूँ और ऊपर से थोड़ा सा ऑयल लगा के इसको रेस्ट करने छोड़ दूँगी दस पंद्रह मिनट के लिए, फिर उसके बाद हम पराठे बनाएंगे। तो पराठे बनाना यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। बस यहाँ पे हम थोड़े थोड़ा सा मतलब लेते जाएंगे, ज़्यादा कम आटा नहीं लेना है, थोड़ा सा ज़्यादा भी बहुत ज़्यादा भी नहीं लेना है, बट थोड़ा मीडियम में हम यहाँ पे ये जो रोल बनाते जाएंगे इस तरह से, और फिर उसके बाद इसको फ्लैट करेंगे। तो पराठे बनाने का तरीका ना सबका डिफरेंट डिफरेंट होता है, कोई किसी तरीके से बनाता है, कोई किसी तरीके से बनाता है। सो बहुत तरीके से हम जो है गोभी के पराठे बना सकते हैं। अब यहाँ पे जो गोभी के पराठे हम बनाएंगे, इनको जब हम बेलेंगे तो ना ज़्यादा मोटा रखना है ना ज़्यादा पतला करना है। ज़्यादा पतला कर दोगे तो भी अच्छे नहीं बनेंगे, बहुत ज़्यादा मोटा रहेगा तो वो कच्चे कच्चे रहेंगे, उनका भी टेस्ट नहीं आएगा। तो इसीलिए हम यहाँ पे मीडियम में रखेंगे।
तो यहाँ पे मैं ये अपना पराठा जो है मैंने इसको बेल दिया है, अभी इसको हम सेक लेंगे। तो सिंपल तरीका है बनाने का और ईज़िली बन भी जाता है। फिलिंग करके भी बड़े अच्छे बनते हैं गोभी के पराठे, बट मैं यहाँ पे इसी तरह से आज सिंपल तरीके से बना रही हूँ। अभी हम यहाँ पे गैस के ऊपर थोड़ा सा घी लगा देंगे तवे के ऊपर और फिर उसके बाद हम यहाँ पे अपना पराठा डाल के सेक लेंगे इसको। अक्सर डेली सब्ज़ी बना बना के हम लोग ना परेशान हो जाते हैं कि आज कौन सी सब्ज़ी बनाई जाए, आज कौन सी सब्ज़ी बनाई जाए। सो यहाँ पे इसी तरह से हम पराठे बना सकते हैं मॉर्निंग में। क्विक recipe है, मॉर्निंग में बस पराठा और साथ में अचार ले सकते हैं, साथ में दही ले सकते हैं, साथ में हम इसके चाय वगैरह भी ले सकते हैं। सो ये बहुत ही ईजी recipe है और इसमें आप चाहें तो और भी ज़्यादा तीखा वगैरह बना सकते हैं, तीखा डाल के थोड़ा सा। आ, तो कई लोगों को तीखा ज़्यादा पसंद होता है, तो मैं यहाँ पे देसी घी के साथ पराठे बना रही हूँ, इसलिए इतना ज़्यादा धुआँ ये पराठे में से निकल रहा है। तो रिफाइंड से भी अच्छे बनते हैं, देसी घी से भी, जैसे भी बनाना चाहो आप बना सकते हो। तो चलिए हमारे यहाँ पे गर्मा गर्म पराठे जो है वो बन रहे हैं। तो इसी तरह से मैं सारे पराठे बना के रेडी कर लेती हूँ। इनको अच्छे से सेक लेंगे हम और सारे पराठे बना के रेडी कर लेंगे। तो आपको ये मेरी आ, गोभी के पराठे वेरी सिंपल और बहुत ही इजी हर कोई बना सकता है। ये वाली recipe आपको कैसी लगी है, इवन मैं भी आप लोग अच्छे से जानते भी होंगे कि इस तरह से गोभी के पराठे कैसे बनाए जाते हैं। कुछ स्पेशल नहीं है, बट हाँ मैं बना रही थी तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों के साथ शेयर करा जाए कि मैं इस तरह से गोभी के पराठे भी बना रही हूँ और दूसरी तरह से भी मैं बनाती हूँ फिलिंग करके भी, वो भी बहुत अच्छे बनते हैं। सो इस तरह से भी बहुत अच्छे बनते हैं, किसी भी तरह से हम ट्राई कर सकते हैं। सो अगर आपको मेरी recipe अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। फिर मिलते हैं नई recipe में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।